हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे cake ki recipe. ये केक बहुत ही स्वादिष्ट बने हैं। इसे हमने आटा और गुड़ से बनाया है। गेहूं के आटे हेल्दी होते हैं और ये केक बहुत ही बढ़िया एकदम परफेक्ट बना है, एकदम सॉफ्ट केक बना है। तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए एकदम जालीदार सॉफ्ट केक बना है। तो फ्रेंड्स आइए देखिए इस रेसिपी को कैसे बनाते हैं। यहाँ पे लिया है गुड़। गुड़ को कद्दूकस कर लेते हैं। आप चाहे तो इसे छोटा-छोटा तोड़ भी सकते हैं। इसे इस तरह से कद्दूकस करके लेने से जब हम इसे मिक्स करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे आधा कप गुड़ लिया है, वजन में यह 100 ग्राम है। गुड़ को अब हम अलग बॉल में डालेंगे और इसी में हम इसे मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे बॉल लिया है, इसमें गुड़ को डालेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे 4 टेबलस्पून तेल। तेल यहाँ पे मैंने रिफाइंड oil लिया है, आप कोई भी बिना खुशबू वाला तेल ले लें। 4 टेबलस्पून तेल डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे 3 टेबलस्पून दही। ये घर की फ्रेश ताज़ा दही है, आप ज़्यादा खट्टा दही ना यूज़ करें। और अब हम सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि ये गुड़ अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, 2 से 3 मिनट में ही गुड़ अच्छे से पिघल जाएगा। इस तरह से लगातार हमने मिक्स करते हुए गुड़ को, ये देखिए एकदम मेल्ट हो जाने तक मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें एक छलनी लगाएंगे और छलनी में डालेंगे 1 cup गेहूं का आटा और साथ ही ऐड करेंगे आधा टेबलस्पून बेकिंग पाउडर, एक चौथाई टेबलस्पून बेकिंग सोडा। सबको अच्छे से छान लेंगे। इस तरह से छान लेने से अच्छा एरिएशन हो जाएगा मिक्स करेंगे तो। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टेबलस्पून दूध और इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए अगर ये ज़्यादा गाढ़ा होने लगे या डो जैसा बनने लगे तो थोड़ा सा दूध और ऐड करेंगे। मुझे ये ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है, एकदम डो जैसा है, तो इसमें 2 टेबलस्पून दूध और ऐड करके मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। और ये देखिए अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो इसे ज़्यादा देर तक के लिए हम नहीं रखेंगे। यहाँ पे एक केक बनाने का बर्तन लिया है और इसे तेल से ऐसे ग्रीस कर लेंगे और इस पे बटर पेपर लगा देंगे। अब केक का मिक्स इसमें डालेंगे और स्पून से हल्का सा दबाते हुए पूरे में फैला लेंगे।
इसके बाद हम इस पे अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। तो यहाँ पे पूरे में इसको ऐसे सेट कर लिया है। और अब मैं इस पे थोड़े से काजू डाल रही हूँ, इसको छोटे टुकड़ों में काट लिया है। थोड़े से बादाम, इसे भी छोटे टुकड़ों में काट लिया है। थोड़ा सा पिस्ता, इसे भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद थोड़ा सा ऊपर से ऐसे दबा देते हैं जिससे कि ये केक में अच्छे से सेट हो जाए। इसके बाद हम इसे बहुत ज़्यादा देर तक के लिए नहीं छोड़ेंगे। ऐसे सेट करने के बाद अब हम तुरंत इसे कढ़ाई में डालेंगे। कढ़ाई को प्री हीट होने के लिए रखा था, अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो सावधानी से इसमें डालेंगे और केक को 30 से 35 मिनट तक हम इसी तरह से ढक के पकने देंगे। बहुत ही अच्छा एकदम परफेक्ट केक बनके तैयार होगा। और लीड में जो होल था उसे भी मैंने थोड़ा सा पेपर लगा के कवर कर दिया है। अब हम इसे पकने देते हैं। 30 से 35 मिनट के बाद ये देखिए एकदम बढ़िया परफेक्ट स्पॉन्जी केक बनके तैयार हो गया है। सभी तरफ से अच्छे से पका है कि नहीं हम इसे टूथपिक से एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए टूथपिक हमारा एकदम क्लीन है। और अब हम इसे किसी कपड़े से पकड़ के निकाल लेते हैं और बटर पेपर में से भी अलग कर लेते हैं केक को। ये देखिए कितना बढ़िया केक बना है। अब हम इसे कट करते हैं। गेहूं के आटे और गुड़ से बना हुआ केक है, हेल्दी है, बच्चे बड़े सबको पसंद आएगा। एकदम बढ़िया सॉफ्ट स्पॉन्जी केक बनके तैयार है। मैं इसे कट करके सभी तरफ से दिखा रही हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, एकदम स्पॉन्जी, और तोड़ के भी दिखाती हूँ, एकदम जालीदार बना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।